दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर, जहां शाहीन बाग में अचानक बढ़ाई गई सुरक्षा। तो शाहीन बाग में आज सुबह से धारा 144 लगाई गई है। 15 दिसंबर से शाहीन बाग सीएए के खिलाफ लगातार धरना जारी है और अब अचानक से ये सुरक्षा को बढ़ाया गया है। तो ये बड़ी खबर आपको और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अमित दुबे फोन लाइन पर जुड़ गए। अमित, अचानक से शाहीन बाग में बढ़ाई गई सुरक्षा, धारा 144 भी लागू।
पिछले 4 दिनों से अगर हम बात करें उत्तर पूर्वी दिल्ली के, तो पूरी तरह से शांति है, लेकिन नए पुलिस कमिश्नर ने चार्ज संभाल रखा है, तो साफ तौर पर उन्होंने कहा कि आगे घटनाओं को नहीं बढ़ने दिया जाएगा। और यही वजह है कि अब शाहीन बाग की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है, धारा 144 लगा दी गई है, क्योंकि जाफराबाद के प्रदर्शनकारी पहले ही उठ चुके हैं। ऐसे में जो शाहीन बाग में पिछले 2 महीने से ज्यादा से लोग बैठे हुए हैं, उनकी सुरक्षा व्यवस्था में किसी तरह का व्यवधान ना हो, इसलिए यहाँ पे पुलिस फोर्स बढ़ाया गया है। सेना के जवान भी यहाँ पे तैनात किए गए और धारा 144 लगाई गई है। जी,
बिल्कुल बिल्कुल, जिस तरह से लंबे वक्त से लगातार सीएए के खिलाफ धरना प्रदर्शन यहाँ पर जारी है और अब अचानक से सुरक्षा को बढ़ाया गया है, असर किस तरह का दिख रहा है वहां पर, किस तरह का माहौल?
शाहीन बाग ऐसी जगह है जहाँ पे पिछली 2 घटनाएं लगभग सामने देखने में आई थी, खासतौर जिस तरह से एक व्यक्ति पिस्टल लहराता हुआ आया, उसके बाद गिरफ्तार किया गया, तो शाहीन बाग की सुरक्षा को लेकर कई सवाल खड़े किए गए थे। और यही वजह है कि किसी तरह कोई अप्रिय घटना ना हो, जिस तरह प्रदर्शन चल रहा है। मामला सुप्रीम कोर्ट में है। फिलहाल जो आला अधिकारियों से हमारी बात हुई है तो उन्होंने कहा उनकी प्राथमिकता जो है वो सबकी सुरक्षा की है, और ये सुरक्षा कारणों से ही यहाँ पे पुलिस बल की संख्या बढ़ाई गई है, धारा 144 लगाई गई है, जिससे कि दिल्ली में कोई भी अप्रिय घटना ना हो। उत्तर पूर्वी दिल्ली में जिस तरह से हिंसा हुई है, जग जाहिर है, अब पुलिस पूरी तरह से एहतियात बरत रही है। जी
बिल्कुल, अब जिस तरह से धारा 144 शाहीन बाग में लगाई गई है अमित, तो अभी इसका कितना असर देखने को मिल रहा है? क्योंकि पिछले 2.5 महीने से लगातार धरना यहाँ पर दिया जा रहा है, तो क्या उस पर धारा 144 का असर?
देखिए, अभी जो प्रदर्शनकारी जो बैठे हैं वो वैसे ही बैठे हैं। हालांकि धारा 144 से अगर की बात करें तो उसके बाद जो है अन्य लोग जो है अन्य जगह पे गुट बना के नहीं खड़े हो सकते हैं। उसके लिए पुलिस जगह जगह पे तैनात की गई है, पैरामिलिट्री फोर्स जगह जगह तैनात की गई है। लेकिन जो प्रदर्शनकारी जिस तरह से शाहीन बाग में पहले बैठे थे, अभी भी वैसे ही बैठे हुए हैं। हालांकि अभी सिर्फ पुलिस जो है कुछ भी कहने से इनकार कर रही है, सिर्फ सुरक्षा कारणों का हवाला दे रही है, क्योंकि पिछली कई बार जो है पुलिस के ऊपर कहीं ना कहीं आरोप लगे जिस तरह से कि पुलिस जो है दिल्ली पुलिस सुरक्षा देने में नाकाम रही है, और ये एक बड़ी वजह मानी जा रही है यहाँ पे फिलहाल जो सुरक्षा व्यवस्था तैनात की गई है। जी।
चलिए अमित, शुक्रिया जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए।